Hello friends, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी बात करना चाहूँगा। यहाँ पे तीस सेकंड की यहाँ पे मैं आप लोगों का टाइम लूँगा कि यहाँ पे मैं पाठ्य योजना के साथ साथ एक एक दिन के डिफरेंस पे मैं आप लोगों के लिए सी टेट, यूपी टेट और सुपर टेट की वीडियो यहाँ पे अपलोड करता रहता हूँ। तो जिस तरह से आप लोगों ने अपना प्यार पाठ्य योजना की वीडियो पे बना के रखा है, उसी तरीके से उस वीडियोज़ को भी देखा करिए। अगर आप रेगुलर बेसिस पे एक एक वीडियो देखते हैं, मेरी पंद्रह से बीस मिनट की एक वीडियो होती है सी टेट या फिर यूपी टेट की, जो भी मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ वीडियो। अगर आप पंद्रह से बीस मिनट की वीडियो देखते हैं ध्यान से, तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप लोगों का एक दो मार्क हर वीडियो के साथ इंक्रीज होता जाएगा। और आप लोग को मैं यहाँ पे बताऊँगा कैसे आप लोग 150 में से 120 प्लस कैसे मार्क्स ले आएँ, चाहे वो यूपी टेट का एग्ज़ाम हो या फिर सी टेट का एग्ज़ाम हो। और सुपर टेट के लिए थोड़ा सा आप लोगों को और मेहनत करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि उसमें आप लोगों के सब्जेक्ट की संख्या बढ़ जाती है और सभी का कमांड सभी सब्जेक्ट्स पे नहीं रहता। तो जिसके लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा उस पर क्लिक करके, और साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए कोई भी यहाँ पे हेल्पफुल वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, अब देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आप देख सकते हैं पाठ्य योजना में सबसे ऊपर आपको पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है। जितनी भी संख्या आपकी होगी पाठ्य योजना की, वहाँ पे सबसे ऊपर आप पाठ्य योजना संख्या लिख लीजिए। उसके बाद विद्यालय का नाम लिखना होता है, जिस विद्यालय में आप lesson plan यानी कि पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। आज की जो हमारी पाठ्य योजना की कक्षा है वो सात है, वर्ग है अ, विषय है गणित का, उपविषय है रेखा गणित, कालांश है प्रथम, अवधि है पैंतीस से चालीस मिनट। दिनांक आपका, आपको यहाँ पे दिनांक लिखना होता है, जिससे ये पता चलता है कि आप विद्यालय में किस दिनांक को पढ़ाने के लिए गए थे ये lesson plan. उसके बाद आप देख सकते हैं हमारा आज का प्रकरण है वृत्त की परिधि। उसके बाद प्रकरण के बाद मैं सबसे पहले आपको बता दूं, प्रकरण जब आप श्यामपट्ट कार्य करते हुए यहाँ पे देख लीजिए, ऊपर की जितनी भी चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं आपको, ये श्याम, श्यामपट्ट कार्य में आती हैं। आपको विद्यालय का नाम, कक्षा, वर्ग, विषय, उपविषय, कालांश, अवधि, दिनांक, ये सारी चीज़ें श्यामपट्ट में लिखनी होती हैं। उसके बाद आपको सबसे नीचे प्रकरण लिखना होता है, लेकिन प्रकरण का आपको प्रकरण का नाम नहीं लिखना होता जब तक आप प्रस्तावना प्रश्न में के द्वारा अपना प्रकरण बच्चों से निकलवा नहीं लेते। तो प्रकरण, प्रकरण लिखने के बाद उसको ब्लैंक छोड़ दीजिए, खाली छोड़ दीजिए इस तरीके से इन्वर्टेड कॉमा लगा के। और जब आपका प्रस्तावना प्रश्न के द्वारा वहाँ पे आपका प्रकरण निकल जाए तो उसके बाद आप प्रकरण यहाँ पे लिख दीजिए श्यामपट्ट पे। अब देखते हैं अपना सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में गणित का जितना भी सामान्य उद्देश्य होगा वो एक ही प्रकार का होगा, लगभग समान ही आप रख सकते हैं सामान्य उद्देश्य में। सामान्य उद्देश्य में आप विषय और उपविषय को पढ़ाने से बच्चों में किन किन चीज़ों का विकास करेंगे उसके बारे में सामान्य उद्देश्य में लिखा होता जाता है पॉइंट। इसमें आप मिनिमम चार से पाँच पॉइंट लिख सकते हैं और मैक्सिमम इसमें आठ से दस पॉइंट भी लिखा जा सकता है सामान्य उद्देश्य में। यहाँ पे देख लीजिए, पहला पॉइंट है विद्यार्थियों में गणित के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थियों में तार-, तार्किक व मानसिक शक्तियों का विकास करना। तीसरा पॉइंट है विद्यार्थियों को दैनिक जीवन में गणित की उपयोगिता बताना। चौथा पॉइंट है विद्यार्थियों को गणित के शर्तों या और नियमों से परिचित कराना।
पांचवा पॉइंट है, यहाँ पे देख सकते हैं आप सामान्य उद्देश्य का, छात्रों को गणित के तथ्यों की जानकारी देते हुए उनकी बौद्धिक क्षमता का विकास करना। और छठवां पॉइंट है, छात्रों में समयानुसार प्रश्न को हल करने की क्षमता का विकास करना। अब विशिष्ट उद्देश्य आता है हमारा सामान्य उद्देश्य के बाद। विशिष्ट उद्देश्य में जैसे हमारा आज का प्रकरण है वृत्त की परिधि, तो उसको पढ़ाने से बच्चों में किन किन चीज़ों का विकास होगा, किन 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 चीज़ों का डेवलपमेंट होगा, उसके बारे में यहाँ पे विशिष्ट उद्देश्य में पॉइंट वाइज लिखा जाता है। इसमें आप मिनिमम तीन पॉइंट लिख सकते हैं और मैक्सिमम चार से पाँच पॉइंट छः पॉइंट भी लिखा जा सकता है। तो इसमें देख लीजिए, पहला पॉइंट है विशिष्ट उद्देश्य में छात्र छात्रा को वृत्त की परिधि के बारे में बताएंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र छात्रा वृत्त के व्यास तथा त्रिज्या के बारे में बता सकेंगे। तीसरा पॉइंट है छात्र छात्रा वृत्त की परिधि से के सूत्र को बता सकेंगे। तो ये था विशिष्ट उद्देश्य के तीन पॉइंट। अब इसके बाद विशिष्ट उद्देश्य के बाद आता है हमारा शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री में आपको वो सारी चीज़ें लिखनी होती है जिन चीज़ों की, जिन सामग्रियों की आप सहायता शिक्षण कार्य करते समय लेते हैं। इसमें आप जो चालीस मिनट की क्लास में जैसे आप चौक का प्रयोग करते हैं, श्यामपट्ट पे लिखते हैं और डस्टर का प्रयोग करते हैं मिटाने के लिए चौक को, तो उन सारी चीज़ों को यहाँ पे लिखना होता है। अगर आप किसी चार्ट का स्पेशल चार्ट को बना के आप प्रदर्शन विधि का प्रयोग कर रहे हैं, बच्चों को दिखा रहे हैं, तो उसको भी लिख सकते हैं यहाँ पे। तो देख लीजिए शिक्षण सहायक सामग्री में यहाँ लिखा गया है चौक, डस्टर, लपेट, श्यामपट्ट आदि। अब शिक्षण सहायक सामग्री के बाद आता है हमारा हेडिंग पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में आपको लिखना होता है बच्चों को क्या क्या जानकारी है अभी तक। तो यहाँ पे देख लीजिए पूर्व ज्ञान में लिखा गया है छात्र छात्रा वृत्त की त्रिज्या, व्यास तथा जीवा के विषय में पूर्ण जानकारी रखते हैं। तो उसके बाद देख लीजिए उनको वृत्त की त्रिज्या, व्यास और जीवा के बारे में पता है, तो आपको परिधि के बारे में यहाँ पे आप बताना है आज की क्लास में। अब आता है हमारा प्रस्तावना प्रश्न का हेड, यहाँ पे हेडिंग डालना है प्रस्तावना या फिर प्रस्तावना प्रश्न यहाँ पे लिख सकते हैं आप। उसमें दो कॉलम बनाना होता है, छात्राध्यापक कथन या फिर अगर आप छात्राध्यापिका हैं, छात्रा हैं तो यहाँ पे छात्राध्यापिका कथन बना लीजिए और दूसरे कॉलम में आप छात्र छात्रा कथन लिख लीजिए। इसमें आपको मिनिमम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण प्रकरण निकलवाना होता है और मैक्सिमम इसमें पाँच से छः प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। इसमें आपको ऐसे प्रश्न पूछने होते हैं जो काफ़ी हाई लेवल का नहीं हो और बच्चे अपने पूर्व ज्ञान का प्रयोग करके उसका उत्तर दे सकें। तो देख लीजिए पहला प्रश्न यहाँ पे है, यातायात के विभिन्न साधनों का नाम बताइए, तो बच्चे बताएंगे cycle, car, bus, rickshaw, train आदि। अब इसमें आप दूसरा प्रश्न इससे बनाइए अपना, साइकिल के पहिए की आकृति कैसी होती है, तो बच्चे बता देंगे वृत्ताकार। और तीसरा प्रश्न यहाँ पे आप पूछेंगे बच्चों से, वृत्त की परिधि किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे वृत्त की परिमा परिसीमा की माप उसकी परिधि होती है। और उसके बाद यहाँ पे उनको देख लीजिए, इससे पता चलता है कि उनको परिधि के बारे में भी थोड़ी जानकारी है। अब उसके बाद चौथा प्रश्न यहाँ पे पूछिए, वृत्त की परिधि का सूत्र बताइए, तो इसका सूत्र भी आप लोगों ने, आपने शिक्षक ने या फिर छात्राध्यापक ने नहीं बताया बच्चों को, तो उसका उत्तर नहीं दे पाएंगे, तो ये हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। अब इसके बाद देख लीजिए एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे प्रस्तावना प्रश्न ध्यान से देख लीजिए पूरा। उसके बाद अब चलते हैं प्रस्तावना प्रश्न के बाद आपको लिखना होता है यहाँ पे उद्देश्य कथन। यहाँ पे देख लीजिए प्रस्तावना प्रश्न जैसे निकल जाएगा आपका वृत्त की परिधि, तो आप श्यामपट्ट कार्य पे अपना जो वहाँ पे प्रकरण लिखे थे उसके आगे अपना खाली जगह भर दीजिए कि वृत्त की परिधि के बारे में आप आज पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे उद्देश्य कथन में आपको वही बोलना है, बच्चों आज हम वृत्त की परिधि का विस्तार से अध्ययन करेंगे। अब उद्देश्य कथन के बाद आता है हमारा प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में देख सकते हैं आप शिक्षण अधिगम व्यवस्था व्याख्या यहाँ पे ऐसे लिखनी है। और प्रस्तुतिकरण में टोटल पाँच कॉलम होते हैं। यहाँ पे देख लीजिए दो कॉलम आपके सामने दिख रहे हैं इस समय पेज पे।
शिक्षण बिंदु और छात्राध्यापिका कथन या फिर छात्राध्यापक हैं तो छात्राध्यापक कथन लिख लीजिए इसको। और इसी के सामने वाले पेज पे आप प्रस्तुतिकरण ऐसे पेज पे बनाइए जो एक दूसरे के आमने सामने वाला पेज हो, जिससे दोनों पेज को मिला के आप अपना पूरा प्रस्तुतिकरण बना सकें। तो देख लीजिए यहाँ पे दो आपको कॉलम दिख रहे होंगे। अब तीसरा कॉलम इसके नीचे मैं दिखा सकता हूँ क्योंकि आप वीडियो में एक साथ नहीं देख सकते, दिखाऊंगा तो छोटा दिखेगा। तो उसके आगे वाले पेज पे देख लीजिए, ऐसे लिखना है आपको सामने वाले पेज पे। छात्र छात्रा कथन तीसरा कॉलम है, चौथा कॉलम है प्रयुक्त विधियाँ और पांचवा कॉलम है श्यामपट्ट कार्य। तो देख लीजिए शिक्षण बिंदु में आपको लिखना सबसे पहले वृत्त की प्रथम अनुमिति। प्रथम अनुमिति के बारे में अगर आपको जाना है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। प्रथम अनुमिति के बारे में डिटेल में ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो यहाँ पे मैं आप लोगों का टाइम नहीं बर्बाद करूँगा। तो यहाँ पे आप अगर आपको जानका जानकारी चाहिए डिटेल में तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर लीजिएगा। अब देख लीजिए यहाँ पे शिक्षण बिंदु में लिखा गया वृत्त की परिधि, सरकम Circumference of Circle. तो यहाँ पे देख लीजिए छात्राध्यापिका कथन में आपको लिखना है वृत्त की परिधि, इस तरह से हेडिंग। उसके बाद देख लीजिए लिखा उसके बारे में व्याख्या दिया गया है छात्राध्यापिका के द्वारा। वृत्त की परिसीमा की माप को वृत्त की परिधि कहते हैं। महत्वपूर्ण तथ्य में देख लीजिए यहाँ पे लिखा गया वृत्त की परिधि तथा व्यास का अनुपात सदैव नियत रहता है। इस तथ्य के सत्यापन के लिए निम्नलिखित अनुप्रयोग किए गए हैं। अनुप्रयोग यहाँ पे करके दिखा दीजिए। भिन्न भिन्न त्रिज्याओं के तीन त्रिभुज, तीन वृत्त बनाइए। तीनों के व्यास को धागे तथा या तार की सहायता से मापें। तीनों वृत्त की परिधियों को धागे या तार की सहायता से मापें और उनको आंकड़ों को निम्न तालिका में दर्शाएं। यहाँ पे देख लीजिए तीन वृत्त बनाया गया है, एक दो तीन, तीनों की त्रिज्याएं अलग अलग हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए छात्र छात्रा कथन में आपको लिखना है, छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे। प्रयुक्त विधि में लिखिए स्पष्टीकरण विधि और श्यामपट्ट कार्य पे आप वृत्त बना दीजिए, उसकी परिधि दिखा दीजिए और केंद्र दिखा दीजिए। उसके बाद नीचे यहाँ पे देख लीजिए छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे, उसके सामने लिख दीजिए, उसके सामने लिख दीजिए स्पष्टीकरण विधि। और जो आपने उदाहरण दिया था उसके सामने देख लीजिए लिखना है आपको छात्र छात्रा कथन में, छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक देखेंगे और तथा समझने का प्रयास करेंगे। ये उदाहरण दे रहे थे आप तो उदाहरण विधि यहाँ पे लिख दीजिए। अब अगली पेज पे चलिए, शिक्षण बिंदु में लिखना है वृत्त की परिधि, अलग अलग जो वृत्त बनाए थे तीनों उसके बारे में देख लीजिए। आपको यहाँ पे कॉलम बनाना है पूरा, वृत्त, त्रिज्या, व्यास, परिधि और परिधि और व्यास में क्या संबंध है। तो पहला देख लीजिए वृत्त की त्रिज्या है सात, तो व्यास उसका डबल हो जाएगा टू are, मतलब चौदह हो जाएगा। परिधि उसका है फोर्टी फोर सेंटीमीटर और परिधि और व्यास का अनुपात निकालेंगे यहाँ पे तो आ जाएगा थ्री, तीन दशमलव एक चार लगभग। अब उसी की त्रिज्या अगर आप चौदह कर दें तो उसका व्यास हो जाएगा अट्ठाईस और परिधि आ जाएगा ट्वेंटी एटी एट। अब फिर उसकी परिधि और व्यास का निकालेंगे सी अपॉन टू are करेंगे तो इसका भी लगभग आएगा तीन दशमलव एक चार। उसी तरीके से इक्कीस का भी करेंगे, बयालीस आएगा उसका व्यास इक्कीस त्रिज्या का और परिधि आएगी एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर, उसका भी लगभग परिधि और व्यास का अनुपात आएगा तीन दशमलव एक चार। इससे हमको पता चलता है कि जो डायरेक्टली आपका परिधि और व्यास दोनों नियत रहते हैं।
तो देख लीजिए यहाँ पे वृत्त की परिधि यहाँ पे निकालेंगे कैसे, सी बराबर होता है टू पाई आर, इसका फार्मूला। उदाहरण देख लीजिए, यहाँ पे उदाहरण देखिए बच्चों को समझा दीजिए एक प्रश्न। यदि वृत्त की त्रिज्या 35 सेंटीमीटर हो तो उसकी परिसीमा यानी कि परिधि की माप ज्ञात करना है। आर दिया गया है, आपको फार्मूला पता है, सी बराबर होता है टू पाई आर, तो आर दिया गया है, पाई का वैल्यू आपको पता ही होता है बाईस बटे सात होता है। आप बाईस बटे सात करेंगे तो पैंतीस कट जाएगा, सात से पाँच सेंटीमीटर आ जाएगा, पाँच को बाईस में डिवाइड गुणा करेंगे तो आपका एक सौ दस आएगा, एक सौ दस का गुणा दो में करेंगे तो दो सौ बीस सेंटीमीटर आ जाएगा सी, उसकी परिधि हो जाएगी दो सौ बीस सेंटीमीटर। अब उसके बाद सामने वाले पेज पे देख लीजिए, आपको बनाना है छात्र छात्रा कथन का कॉलम, प्रयुक्त विधियों का कॉलम, श्यामपट्ट कार्य का कॉलम। छात्र छात्रा कथन में आप देख लीजिए लिखना है, छात्र छात्रा रुचिपूर्वक समझेंगे, उदाहरण विधि थी तो उदाहरण विधि लिख दीजिए। और तालिका में देख लीजिए लिखा गया है परिधि बटे व्यास बराबर होता है तीन दशमलव एक चार, पाई का मान भी इतना ही होता है, पाई बराबर होता है तीन दशमलव एक चार या फिर बाईस बटे सात लगभग, तो परिधि बटे व्यास बराबर हो जाता है पाई। इसको ध्यान से देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंस है, आपको अगर कंपटीशन की तैयारी करना तो उसके लिए भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ये। सी अपॉन टू आर बराबर होता है पाई, तो यहाँ पे अगर सी बराबर करेंगे तो टू आर इधर चला जाएगा, टू पाई आर आ जाएगा, तो इससे पता चलता है कि Circumference होता है Circle का टू पाई आर. उसके बाद उदाहरण विधि ही दे रहे थे, यहाँ पे देख लीजिए सी होता है परिधि, आर होती है त्रिज्या। अब इसके बाद अंत में आता है हमारा यहाँ पे पुनरावृत्ति का प्रश्न। पुनरावृत्ति का प्रश्न और मूल्यांकन का प्रश्न, काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि दोनों के प्रश्नों के समान में काफ़ी समानता होती है, तो इनको अलग अलग हेडिंग के अंतर्गत क्यों लिखा जाता है। तो मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए बता दूँ कि पुनरावृत्ति का जो प्रश्न होता है वो छात्र केंद्रित होता है और मूल्यांकन का जो प्रश्न होता है वो शिक्षक केंद्रित होता है। छात्र केंद्रित होने का मतलब है कि छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका बच्चों से प्रश्न पूछते हैं उनका ध्यान पढ़ाई की तरफ लगाए रखने के लिए। इसलिए अगर 40 मिनट की क्लास आप ले रहे हैं तो मिनिमम आप एक से दो प्रश्न पूछ सकते हैं बच्चों से और मैक्सिमम तीन से चार प्रश्न भी पूछा जा सकता है। अगर आप अपने ऊपर ही अप्लाई करके देखिए कि अगर आप 40 मिनट की क्लास ले रहे हैं तो आपका ध्यान इधर उधर भटकने लगता है, आप बातचीत करने लगते हैं, इधर उधर देखने लगते हैं, जिससे एक अच्छे शिक्षक की यही निशानी होती होती है कि बीच बीच में बच्चों से प्रश्न पूछ लिया जाता है। आप अगर क्लास में हैं, आपसे teacher किसी से भी पूरे क्लास में किसी से भी प्रश्न पूछता है तो आप किधर भी आपका ध्यान हो पढ़ाई की तरफ ध्यान वापस चला जाता है और आप ध्यानपूर्वक शिक्षक की तरफ देखने लगते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे एक प्रश्न, पहला प्रश्न पूछा गया वृत्त की परिधि को परिभाषित कीजिए, और दूसरा प्रश्न है वृत्त की परिसीमा और क्या कहते हैं उसको, परिसीमा को, इसके बारे में बताइए। अब आता है मूल्यांकन का प्रश्न। मूल्यांकन का प्रश्न के बारे में बता दूं, ये शिक्षक केंद्रित होता है, मतलब इसका ये होता है कि शिक्षक अपना मूल्यांकन करता है, यानी कि छात्राध्यापक छात्राध्यापिकाएँ अपना मूल्यांकन करते हैं। यहाँ पे बच्चों से प्रश्न पूछ के अगर बच्चे उनके पूछे गए प्रश्नों का सभी प्रश्नों का उत्तर दे पाते हैं सही तरीके से तो शिक्षक के पढ़ाने का तरीका अच्छा है, वो अपने ये टेक्निक बना के रख सकता है। अगर बच्चे उसके पूछे गए प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पा रहे हैं तो उसको अपने टेक्निक में कुछ बदलाव की ज़रूरत है जिससे बच्चों को और अच्छे से समझ में आ सके। इसमें भी आप मिनिमम एक से दो प्रश्न पूछ सकते हैं, मैक्सिमम तीन से चार प्रश्न पूछ सकते हैं।
पहला प्रश्न इसमें वृत्त की परिधि का सूत्र बताइए और दूसरा प्रश्न यहाँ पे पाई का मान कितना होता है ये बताइए। अब अंत में आता है हमारा गृह कार्य। गृह कार्य को इंग्लिश में कहते हैं होमवर्क, सभी को पता होगा इसमें क्या होता है। इसको बच्चों को, इसमें बच्चों को घर से करके लाने के लिए कुछ प्रश्न दिए जाते हैं। जैसे भी आप क्लास में पढ़ाए होंगे, अगर ज़्यादा पढ़ाएँ तो इसमें ज़्यादा प्रश्न दे सकते हैं, तीन से चार प्रश्न दे सकते हैं। अगर कम पढ़ाएँ तो इसमें एक से दो प्रश्न दिया जा सकता है। तो देख लीजिए प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, यदि वृत्त, किसी वृत्त की त्रिज्या अट्ठाईस सेंटीमीटर हो तो उसकी परिधि ज्ञात कीजिए। तो आशा करता हूँ आपको आज का lesson plan समझ में आ गया होगा अच्छे से। अगर आप लोगों को आज का lesson plan पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दिया करिए, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिल सके और मैं आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो रेगुलर बेसिस पे ला सकूँ। और पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. और अगर आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहें तो व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे किसी भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं तो यहाँ पे वीडियो के नीचे एक शेयर का ऑप्शन आता है, उस पर क्लिक करके आप किसी भी लिंक को, वीडियो के लिंक को किसी भी जगह पे शेयर कर सकते हैं। और Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़े रहने के लिए आप Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे कोई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, मिस ना करें आप। और आप लोग अपने रेगुलर बेसिस पे पढ़ाई बनाए रखें, Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें और अपनी पढ़ाई में इंप्रूवमेंट करते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।